नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब लोग उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे साथियों आप लोग काफी जदा मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि सर यूपी बीएड का जो एंटरेंस एक्जाम है वो इस वर्स होगा या नहीं होगा होगा तो फिर वो कब तक होगा यती नहीं होता है तो फिर एडमिशन की प्रक्रिया कैसी रहेगी तो साथियों आपके यूपी बीएड प्रतक हो जाता हूँ इस यहल के माध्यम से साथियों यूपी बीएड एंट्रेंस एक्जाम जो कि टू येर के लिए हर साल उत्तर प्रदेश में कंड़क्ट करा जाता है जिसके लिए जो उत्तर प्रदेश में सीट हैं लगवग ढ़ाइलाग सीट के लिए एक्जाम करना पड़ा अब यहां पर क्वेशन यह है कि इस बार एक्जाम होगा या नहीं होगा तो साथियों हम आपको बताते हैं कि पिछले वर्स जो आपका कोरोना संक्रमन आया था पिछले वर्स भी आपका जो यूबीएड एंट्रेंस एक्जाम रद करना पड़ा था लेकिन को यूपीएड एंट्रेंस एक्जाम है अब उसके जो चांसे है 99.99% वो आपका एंट्रेंस एक्जाम कराये जाएगा अब एंट्रेंस एक्जाम कराये जाएगा तो फिर वो कब तक होगा तो साथियों यूपीएड एंट्रेंस एक्जाम है वो उसकी उमीद लगाए जा रही यूपी बीएड में आप कहीं पर भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो हमारा सक्षम स्कॉलर्शिप एक टैस्ट होता है तो वह हर साल कंड़क्ट कराया जाता है जिसमें पिछले वर्स भी लाकों बच्चों ने उसमें अप्लाई किया था और काफी सारे पच्चों ने उसमें इसकॉलर्शिप अपनी प्राप्त की थी यह स्कॉलर्शिप गौर्रमेंट से अलग है तो साथ यदि आप भी सक्षम स्कॉलर्शिप में भाग लेना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है बिल्कुल फ्री अफ कोस्ट रईश्यशन है तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं जिसमें आपको सक्षम में स्कॉलर्शिप की तरफ से कंफर्म हो कि आपको कितनी scholarship मिल सकती है जो आपको government की तरफ से scholarship मिलेगी वो आपकी अलग रहेगी तो साथ यह UPBR entrance exam को लेकर जो भी question query थे वो मैंने आपको update कर दिये है यदि अभी भी आपको कोई question रह गया है तो आप मेरे से comment box में पूस सकते हैं मैं जितने जल से जल होगा उसका answer या उ जलिए साथियों मिलते हैं आप से नेक्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ में तब तक के लिए जय हिन जय भारत